नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आपके लिए 1000 SCIENCE के क्वेश्चंस की सीरीज़ का ये तीसरा वीडियो है। दो वीडियो ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुका हूं, अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो देख लीजिए। ये प्रश्न आपके आने वाले परीक्षा पैटर्न को ध्यान में रखकर सेट किए गए हैं। वीडियो वन फॉर्मेट जो है ये वन लाइनर फॉर्मेट में होने वाला है, तो वीडियो स्पीड में रहेगा, तो सारे क्वेश्चंस को आप अच्छी तरीके से सुनते जाइएगा। एक दो बार वीडियो को देखकर सारे प्रश्न रिवाइज कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, क्योंकि सीधे सीधे ये प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। टॉपिक इंपॉर्टेंट है तो सभी प्रश्नों को अच्छे से याद कर लीजिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा। फ्री वीडियो है, अंत तक देखिए। अगर कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर आप अपने विचार रख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने, परमाणु बिजली घरों में किस प्रकार की न्यूक्लियर अभिक्रिया होती है? तो परमाणु बिजली घरों में न्यूक्लियर संलयन, न्यूक्लियर फ्यूजन वाली अभिक्रिया होती है बिजली बनाने के लिए। रेडियो कार्बन तिथि निर्धारण विधि का उपयोग किसके लिए होता है? तो रेडियो कार्बन तिथि निर्धारण विधि का उपयोग जीवाश्मों की आयु का पता लगाने के लिए करते हैं। शरीर का सारा रक्त किसके माध्यम से शुद्ध होता है? तो शरीर का सारा रक्त वृक्क अर्थात किडनी के माध्यम से शुद्ध होता है। हाइड्रोफाइट किसे कहते हैं? तो हाइड्रो जलीय संबंधित होते हैं, तो हाइड्रोफाइट जो होते हैं जलीय पौधों को कहा जाता है। दो समानांतर दर्पणों के बीच रखी वस्तु के कितने प्रतिबिंब बनते हैं? तो इनफाइनाइट यानी कि अनंत प्रतिबिंब बनेंगे दो समांतर दर्पणों के बीच में अगर कोई वस्तु रखी होती है। दो समांतर दर्पणों के बीच रखी वस्तु का सबसे अधिक चमकीला प्रतिबिंब कौन सा होता है? तो सबसे अधिक चमकीला प्रतिबिंब दूसरे नंबर का प्रतिबिंब होता है। सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन होता है, कारण क्या है? तो बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है, इसीलिए बर्फ पर चलने में कठिनाई होती है। ऊंचे स्थानों पर पानी 100 डिग्री से कम टेम्परेचर पर क्यों उबलने लगता है? क्योंकि वहां पर वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है, इसीलिए टेम्परेचर 100 डिग्री से कम पर ही पानी को उबालने लगता है। पीतल किसकी मिश्र धातु है? तो पीतल जस्ता और तांबा की मिश्र धातु है। गैसों के दाब ज्ञात करने वाला यंत्र क्या है? तो मैनोमीटर गैसों का दाब ज्ञात करने वाला यंत्र है। Bhabha atomic research centre Trombay स्थित पांचवें न्यूक्लियर रिएक्टर का नाम क्या है? तो ट्रॉम्बे में पांचवा न्यूक्लियर रिएक्टर जो स्थित है उसका नाम है ध्रुव। अग्नाशयी रस में पाया जाने वाला एंजाइम ट्रिप्सिन प्रोटीन या पेप्टोन को किसमें बदलता है? तो ट्रिप्सिन जो है छोटे पेप्टाइड्स में, ट्रिप्सिन जो है छोटे पेप्टाइड्स में प्रोटीन या पेप्टोन को बदल देता है। मनुष्यों में दाद रिंग वॉर्म रोग किस कारण से होता है? कवक के कारण से होता है, उसका नाम क्या है? तो मनुष्यों में जो दाद होता है वो माइक्रोस्पोरम नामक कवक के कारण से होता है। स्कर्वी नामक रोग किस विटामिन के अभाव में होता है? तो vitamin B C mainly scurvy रोग का कारण है।
विटामिन सी, माफ करिएगा, विटामिन सी। सबसे भारी धातु कौन सी है? तो सबसे भारी धातु ऑस्मियम है। विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन है? तो चांदी विद्युत का सबसे अच्छा चालक है। पोटेशियम का अयस्क कॉर्नेलाइट का सूत्र क्या है? तो K C L M G C L two six H two O cornalite जो कि पोटेशियम का अयस्क है, इसका रासायनिक सूत्र है। यूरेनियम के नाभिकीय विखंडन में अंततः क्या प्राप्त होता है? तो यूरेनियम के नाभिकीय विखंडन से अंततम, अंततः जो है लेड सीसा प्राप्त होता है। ध्वनि को मापने की इकाई क्या है? तो डेसिबल ध्वनि को मापने की मुख्य इकाई है। स्टेनलेस स्टील किन धातुओं के मिश्रित करके बनाया जाता है? तो स्टेनलेस स्टील क्रोमियम, लोहा और निकल को मिश्रित करके बनाया जाता है। वनस्पति विज्ञान की उस शाखा का नाम क्या है जिसके अंतर्गत हम शैवालों का अध्ययन करते हैं? तो वनस्पति विज्ञान की उस शाखा का नाम जिसके अंतर्गत हम शैवालों का अध्ययन करते हैं वो है फाइकोलॉजी। दूध से दही बनाने वाले जीवाणु का नाम क्या है? तो बैक्टीरियम लैक्टिसी एसिडाई दूध से दही बनाने वाले जीवाणु का नाम है। मधुमेह के रोगी के पेशाब में किसकी अधिकता हो जाती है? तो मधुमेह के रोगी के पेशाब में शुगर की अधिकता हो जाती है। डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? तो कॉर्नबर्ग ने डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किया था। फोटोग्राफी में प्रयुक्त होने वाले हाइपो का रासायनिक नाम क्या है? तो फोटोग्राफी में प्रयुक्त होने वाला रसायन हाइपो का रासायनिक नाम है सोडियम थायोसल्फेट। भोपाल गैस दुर्घटना में मिथाइल आइसोसाइनाइड का रिसाव हुआ था, इसका रासायनिक सूत्र है C H three N C O. गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो ट्रिटिकम एस्टिकम तथा ट्रिटिकम वल्गेयर वैज्ञानिक नाम है गेहूं का। ऑक्सीनोमीटर के क्या मापा जाता है? तो पौधों की रेखीय वृद्धि, linear growth rate of plant auxanometer से मापते हैं। कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाजा अगर आप खोल दें तो कमरे के तापमान पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो कमरे का तापमान बढ़ जाएगा। तापमान बढ़ाने पर सेमीकंडक्टर्स अर्धचालकों की चालकता में क्या प्रभाव पड़ता है? तो उनकी चालकता बढ़ जाती है। हरा कशीस का रासायनिक सूत्र क्या है? तो F E S O four seven H two O हरा कशीस का रासायनिक सूत्र है। कैलोमल का रासायनिक नाम क्या है? तो मर्क्यूरस क्लोराइड, क्लोराइड जो है कैलोमल का रासायनिक नाम है। हीरे की चमक का कारण क्या है? तो प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन घटना जो है हीरे की चमक का कारण है। विद्युत तीव्रता का मात्रक क्या है? तो न्यूटन प्रति कूलाम विद्युत तीव्रता का मात्रक है। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो टोकोफेरॉल, टैकोफेरॉल विटामिन ई का रासायनिक नाम है। भारी जल का रासायनिक नाम क्या है? तो ड्यूटेरियम ऑक्साइड डी टू ओ भारी जल का नाम है। ट्रिकोना रोग किस अंग से संबंधित है? तो ट्रिकोना रोग जो है आंख से संबंधित है। हेपेटाइटिस बी वायरस किस प्रमुख रोग के लिए जिम्मेदार है? तो पीलिया रोग के लिए जिम्मेदार है।
एपिलेप्सी रोग का संबंध किससे है? तो नाड़ी संस्थान से एपिलेप्सी रोग संबंधित है। एबी रक्त समूह वाला व्यक्ति किस रक्त समूह के व्यक्ति से रक्त ग्रहण कर सकता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो एबी समूह वाला व्यक्ति ए, बी, ए बी और ओ यानी कि सभी से रक्त ले सकता है, सर्वग्राही। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो एडवर्ड जेनर के द्वारा टीके, चेचक के टीके की खोज की गई थी। दूध एक आदर्श आहार है, लेकिन इसमें किन तत्वों की कमी होती है? तो मेनली आयरन और कॉपर की कमी होती है दूध में। विश्व का सबसे पुराना खाद्यान्न कौन सा है? तो हॉट वल्गर प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा खाद्यान्न विश्व का सबसे पुराना खाद्यान्न है। किस बकरी को विश्व की दूध की रानी यानी कि milk queen of the world के नाम से जाना जाता है? तो साने नस्ल की जो बकरी होती है उसको milk queen of the world के नाम से जाना जाता है। प्रति 100 ग्राम भैंस के दूध में कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? तो लगभग सौ, 100 ग्राम दूध में 90 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। मनुष्य के रक्त में लाल रंग का कारण क्या है? तो हीमोग्लोबिन मनुष्य के रक्त में लाल रंग का मुख्य कारण है। मनुष्य में गैस्ट्रिक रस किस अंग से स्रावित होता है? तो अमाशय से गैस्ट्रिक जूस जो है मनुष्य में स्रावित होता है। द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक किसने लिखी है? तो डार्विन के द्वारा द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक लिखी गई है। प्रोसेसर की गति किस मात्रक में मापी जाती है? तो मेगा हर्ट्ज या गीगा हर्ट्ज में प्रोसेसर की गति को मापते हैं। डीपीटी, डीटीपी का टीका बच्चों को किन रोगों से रक्षा करने के लिए लगाया जाता है? तो डीटीपी का टीका बच्चों को टिटनेस, डिप्थीरिया, हुपिंग यानी कि कुकर खांसी से बचने के लिए लगाया जाता है। वयस्क मनुष्य में हृदय चक्र का समय कितना होता है? तो कार्डियक साइकिल 0.8 सेकेंड वयस्क मनुष्य में होती है। मछलियों में श्वसन हेतु अंग कौन सा है? तो गिल्स क्लोम मनुष्य में, सॉरी, मछलियों में श्वसन हेतु अंग है। वॉटसन और क्रिक को जीव विज्ञान की किस खोज के लिए नोबेल पुरस्कार का पुरस्कार दिया गया था? तो वॉटसन और क्रिक को डीएनए के डबल हेलिक्स मॉडल की प्रस्तुति के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। बैक्टीरिया की खोज किसने की थी? तो एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने बैक्टीरिया की खोज की थी। विज्ञान की शाखा एग्रोस्टोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं? तो विज्ञान की शाखा एग्रोस्टोलॉजी में घास का अध्ययन करते हैं। मानव शरीर में विटामिन के का निर्माण किस अंग में होता है? तो विटामिन के का निर्माण कोलन में बैक्टीरिया के द्वारा होता है। पीडियाट्रिक्स का संबंध किससे है? तो बच्चों के रोगों के अध्ययन से पीडियाट्रिक्स संबंधित है। हाइपोग्लाइसीमिया नामक रोग रक्त में किसकी कमी से होता है? तो ग्लूकोज की कमी से हाइपोग्लाइसीमिया नामक रोग होता है। हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो आपेक्षिक आर्द्रता रिलेटिव ह्यूमिडिटी हाइग्रोमीटर से मापते हैं। हाइड्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो आपेक्षिक घनत्व रिलेटिव डेंसिटी हाइड्रोमीटर से मापते हैं। रेड लेड का रासायनिक सूत्र क्या है? तो B B three O four red lead का रासायनिक सूत्र है। रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या है? तो चीनी एक कार्बोहाइड्रेट है जो कि सुक्रोज है। किस खनिज को बेवकूफ़ों का सोना फूल्स गोल्ड कहते हैं? तो पायराइट को खनिजों का, पायराइट खनिज जो है बेवकूफ़ों का सोना कहलाता है। एंटीपायरेटिक दवा कब ली जाती है? तो बुखार को कम करने के लिए ये दवा ली जाती है।
फोटोग्राफी में प्रयुक्त हाइपो रासायनिक रूप से क्या है? तो सोडियम थायोसल्फेट है। मूत्र का रंग पीला किसके कारण होता है? तो यूरोक्रोम की उपस्थिति के कारण यूरिन का रंग जो है पीला होता है। हाइपोकॉन्ड्रिया बीमारी क्या होती है? तो अपने स्वास्थ्य के विषय में असामान्य मानसिक चिंता की बीमारी हाइपोकॉन्ड्रिया बीमारी होती है। नेत्रदान में रोगी में आंख के किस भाग का प्रतिरोपण करते हैं? तो नेत्रदान में रोगी के आंख में कॉर्निया का प्रतिरोपण करते हैं। पेलाग्रा रोग किसकी कमी के कारण से होता है? तो नियासिन की कमी के कारण से पेलाग्रा रोग होता है। अब नियासिन किस विटामिन का रासायनिक नाम है, अगर बता सकते हैं तो कमेंट में कमेंट करके बताइए। चंद्रमा के तल में, चंद्रमा के तल से आकाश का काला दिखना किस कारण से होता है? तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण से होता है। खसरा मीजल्स होने का क्या कारण है? तो मीजल्स वायरस के कारण होती है। सामान्य स्थिति में हृदय से आने वाले रक्त का कितना प्रतिशत भाग गुर्दे को मिलता है? तो 24% भाग हृदय से आने वाले रक्त का गुर्दे को मिलता है। नायलॉन प्लास्टिक के आविष्कारक कौन थे? तो कारोथर्स, उन्होंने 1937 में नायलॉन प्लास्टिक का आविष्कार किया था। रूटाइल TiO2 किस धातु का अयस्क है? तो ये टाइटेनियम का अयस्क है। लेड ऑक्साइड PbO का व्यापारिक नाम क्या है? तो लेड ऑक्साइड को लिथार्ज के नाम से जानते हैं। हिंदुस्तान ऑर्गेनिक केमिकल्स लिमिटेड कहाँ पर है? तो कोलाबा महाराष्ट्र में हिंदुस्तान ऑर्गेनिक केमिकल्स लिमिटेड स्थित है। स्तनधारी प्राणियों में रक्त का सबसे अधिक तप अधिक तापमान किस पशु का होता है? तो व्हेल का सबसे अधिक तापमान होता है रक्त का स्तनधारी प्राणियों में। रेडियो एक्टिविता की इकाई क्या है? तो बैकुरल रेडियो एक्टिविता की इकाई है। ध्वनि से संबंधित विज्ञान क्या कहलाता है? तो एकोस्टिक ध्वनि से संबंधित विज्ञान है। इलेक्ट्रॉन की विराम ऊर्जा कितनी होती है? तो point five one mu electron की विराम ऊर्जा होती है। प्रतिदीप्ति घनत्व का मात्रक क्या है? तो प्रतिदीप्ति घनत्व का मात्रक जो है लक्स है। बादल का हवा में तैरने का कारण क्या है? तो वायु की श्यानता, वेलोसिटी, विस्कोसिटी एवं अपने कम घनत्व के कारण जो है बादल हवा में तैर पाते हैं। जीवन के उद्भव का प्रथम वैज्ञानिक विवरण किस वैज्ञानिक ने प्रस्तुत किया था? तो ए आई ओपेरिन ने जीवन के उद्भव का प्रथम वैज्ञानिक विवरण प्रस्तुत किया था। इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो एफ जी बैंटिंग ने इंसुलिन की खोज की थी। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी का रासायनिक नाम है। सुपर फॉस्फेट उर्वरकों का सूत्र क्या है? तो सुपर फॉस्फेट उर्वरक का सूत्र है C A H two P O four whole twice, right answer हो जाएगा। पानी का अधिकतम घनत्व किस तापमान पर होता है? तो 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है। एपिलेप्सी रोग का संबंध किससे है? तो नाड़ी संस्थान से एपिलेप्सी रोग संबंधित है। ड्रॉप्सी की बीमारी के लिए कौन सा मिलावटी तेल उत्तरदायी है? तो आर्जीमोन का मिलावटी तेल ड्रॉप्सी की बीमारी के लिए उत्तरदायी है। हड्डियों में फास्फोरस किस रूप में पाया जाता है? तो कैल्शियम फॉस्फेट के रूप में हड्डियों में फास्फोरस पाया जाता है। किस उपकरण द्वारा ध्वनि तरंगों का प्रयोग करके समुद्र की गहराई मापी जाती है? तो सोनार उपकरण के द्वारा समुद्र की गहराई ध्वनि तरंगों का प्रयोग करके नापी जाती है।
मूत्र में एल्ब्यूमिन आने से किस अंग में गड़बड़ होने की संभावना होती है? तो मूत्र में एल्ब्यूमिन आने से किडनी में गड़बड़ी होने की संभावना होती है। मैनोमीटर से क्या मापते हैं? तो गैसों का दाब मैनोमीटर से मापते हैं। पायरोडॉक्सिन किसका रासायनिक नाम है? तो विटामिन बी सिक्स का पायरोडॉक्सिन रासायनिक नाम है। मैनोमीटर से क्या मापते हैं? तो मैनोमीटर से गैसों का दाब मापते हैं। चार अर्धधातुओं के पश्चात किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ का कितना भाग, माफ करिएगा, चार अर्ध आयुओं के पश्चात किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ का कितना भाग अविघटित रह जाएगा? तो एक बटे सोलहवां भाग या six point two five percent भाग अविघटित रह जाएगा। शुष्क छिपाक जो जीरोप्थैल्मिया होता है, आंखों में सूखापन, किसकी कमी के कारण से होता है? तो ये विटामिन ए की कमी के कारण से होता है। सोडियम को किस यौगिक को, सोडियम के किस यौगिक को वाटर ग्लास कहा जाता है? तो सोडियम सिलिकेट जो है ये वाटर ग्लास के नाम से जाने जाते हैं। जनरल SCIENCE के एमसीक्यू क्वेश्चंस विथ आंसर्स आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में प्राप्त होंगे, तो इसको प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। मैंने इसलिए बता दिया है क्योंकि कल आपके लिए एमसीक्यू क्वेश्चंस में अपलोड करूंगा, है ना। चुंबकीय दृष्टि से ऑक्सीजन क्या है? तो अनुचुंबकीय है, पैरामैग्नेटिक है। एक रेडियो एक्टिव तत्व का परमाणु क्रमांक Z है, इसके, इससे एक बीटा कण उत्सर्जित होने पर यह कितना रह जाएगा? तो रेडियो क्रमांक जो है Z प्लस वन हो जाएगा, परमाणु क्रमांक जो है Z प्लस वन हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे हंड्रेड क्वेश्चंस। नेक्स्ट सीरीज के लिए आप तैयार रहिएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, और हमारे लाइव क्लास में भी जुड़कर ज़रूर हमसे पढ़ें। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज़ में नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।